हेलो दोस्तो आज किस वीडियो में हम मेटलोजी अन्ड मेसरिंग इस्टूमेंट से जो है अंतर परिवायतिन यता क्या होती है इस बिशर में पढ़ने वाले हैं और इसके क्या लाब होते हैं इन सभी बारों में हम बात करेंगे तो दोस्तो आज का जो हमारा वीडियो स्मेटरलाजी एंड बेजरिंग इस्टूमेंस के और सा भी नहीं देखे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक में लिंक मिल जाएगी वहाँ से जाके आप हमारे सारे वीडियो लक्षर देख सकते हैं और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम अपने टिलीग्रा चैनल के लिंक दे देंगे जहां से आप इस वीडियो को असानी से ले सकते हैं तो दोस्तों आप से रिक्विष्ट करते हैं यदि आप हमारी चैनल पर नहीं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आकन प्रेस करें जिससे हमारे द्वार अप्ल के गुड अस्तर को ध्यान में रख्ते हुए एक ही माक वा आकार के किई उत्पाद का का इट्रव मात्रब में डैतन किया जाता तो दोस्तों अंतर प्रिवेटनियता कि ऊंतर र्गत क्या होता कि जो हम किसी मशीन के आवयाव इसको धियान ancestor कुद्ध्यान के डियान में रखते हुए एक ही माब के बहुत ही मात्रा में किसी भी product का निर्मार करते हैं तथा उत्पाज की गुडवत्ता का विश्य ध्यान रखते हैं तो दोस्तों, के सायोजन के समय उस उत्पाज की ब्रहद या समू उत्पाज की धेर में से कोई भी एक पीस कोई भी एक पीस या उत्पाज लगाया जा सके या फिट किया जा सके तो दोस्तों जो हम उत्पाज बनाने वाले हैं काफी मात्रा में उसके धेर में से कोई भी एक पीस हम मूठात हैं और वो कि जहां में फिट करना हूँ आसानी से लग जाए इसलिए इसे अंतर परिजिंटिन अंदर बनाते हैं और उसके गुड़स्तर को हम ध्यान में रखते हैं इस परकार किसी पाद का बिरहत मात्रा में समुध पादन करना तब ही संभा होगा फिट किया जा सके इस पर कर उस उसकात की माप वा गुड़स्तर को ध्यान में रखते हुए उनमें से अंतर परिवर्थिनियता होगी तो दोश्ते अंतर परिवर्थिंटिया का जो ढ Subscribe का जो में डिफिनीशन है यहां सेじゃए इस परकार का अंतर जाता है कि उसके माप हुआ आकार में कोई भी अंतर ना हो तो दोस्तों जो भी हम अंतर पर रिवरतनी है था कि अंतर किसी भी उत्पाद के जब बड़े पाइमाने पर उत्पादन करते हैं तो ऐसी तक्नीक का ध्यान में रखकर उत्पादन करते हैं कि जब हम किसी भी प्रड को बनाते हैं उसका आकार और माप को ध्यान मेरे रखतर बनाते हैं कि उसमें कोई अंतर ना हो निश्चित सीमा तक तथा जरूरत पढ़ने पर उस उत्पाद को बिना कोई बदलाव किये असानी से उन्हें तूटे फूटे या पुराने आवयाव के असान पर तूरंत रखा जाए तो दोस्तों इसका सबसे बड़ा बात यह है कि इसको जो है अंतर इंटर चेंजबिल्टी के अंतर गट क्या करते हैं उसे उत्पाद को बनाते हैं जिसका माप और सीमा काफी निश्चित रहती है उसको हम किसी भी टूटे फूटे अस्थान पर तूरंत रख दे और बदला जा सके वह संयोजन में किसी परकार की कटिनाई ना आने पाए जिसके जिससे किसी परकार की और दोगी कार्चन ना आए तो दोस्तों इंटर चेंजबिल्टी के अंतर गट यही होता है अब बात कर लेते हैं जो हमारा अंतर परिवेलतिनियता का लाब क्या-क्या है दोस्तों इसके जो लाब है वह विरहद या समुष पादन के अंतर गट अंतर परिवेलतिनियता के कई लाब है जैसे कि आपनों पहला देख सकते उत्पाज को संयोजन करना सरल होता है तो दोस्तों इसमें यह बताया गया कि उत्पाज जो आपकर हो इसको जोड़ने में का शरल होना चाहिए दूसरा जो आन रहेरा है उसका निरच्छड ऊसानी से हो सकते हो जाता है तो दोस्तों इसमें अंतर पर अंतर जटेंटा का जो दूसरा लाब है यह अंतर्प्राजिम वरितिनित्ताका जो है लाव है अब बात करते हैं चौत जो इसकी लाव ऑत्पाज का सयोजन असानी से हो जाता है पांच जो इसका लाव है सयोजन करते समय उतपाज के चुनाओं की आवस्चक्टा नहीं पड़ती तो दोश्तों इंट्रेश्यंस्बिल के अस्थान पी जहां में रखना जोड़ना रहता महा रख देते हैं वह असानी से फिट हो जाता है यही क्या होता है इंटर्चेंजबिल्टी के लाव होते हैं और जो छटमा हमारा है एक ही आकारवा माप के उत्पाद बजार में असानी से उपलब्द हो जाते हैं तो इंटर किया जा सकता तो दोस्तों अलग-अलग कंपणियों दार जो है उत्पाद का निर्माड किया जाता है अब आटवान नमबर देख लेते हम एक ही उत्पाद देश या विदेश में कहीं पर भी लब्ध हो जाता तो दोस्तों एक उत्पाद आप लोग जानते भी हैं किसी भी प खरी सकते हैं और जो नौवा इसके लाब एंटर्चेंजबिल्टी के वो किसी उत्पाद के उत्पादन में मित्वेता आती है तता उच गुण अस्तर के अच्छे टिकाओ यो विश्वासनिये उत्पाद तयार होते हैं दस्वा जो इसके लाब हैं किसी मसीन या उत्पाद के अंतर पैवेतिनिता पाट का विरहत या समू उत्पाद संभव है जो इसका एक ग्यारा है लाब अंतर पैवेतिनिता से समय यों पैसे की काफी बचत होती है जो कि किसी देश की अर्थव्योस्ता वो सुद्धिर्यड बनाये रखती है तो दोस्तों ये सबसे मोश्ट का है कि अंतर पैवेतिनिता से यह लाब है कि इसमें समय यों पैसे की दोनों की ही बचत होती है जो कि किसी भी देश की आर्थव्योस्ता को बनाये रखने का सबसे बहुत बड़ा पॉइंट होता है इस के लिए अब बात कर लेते हैं जो हमारे next questions है next topic है महत्पूर परिभा आसा है जो है अलपत मांग क्या होता है इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं तो सबसे पहले इसकी definition पढ़ लेते हैं हम कि लिष्ट काउंट क्या होता है किसी भी मापन यहंतर द्वारा मापी जा सकने वाली सूच मता माप उस यहंतर की अलपत मांग कहलाती है तो दोस्त दूसरे सब्दों में किसी भी उत्पात किसी भी मापन यहंतर के मापन इसकेल पर अंकित इसके एक विभाजन की बराबर माप के मान को उस यहंतर का अलपत मांग कहते हैं तो दोस्तु इसमें यही बताया गया है कि किसी मापन इसकेल पर अंकित एक इसकेल विभाजन जो ब प्राबर माप के मान्ट को उसे अंतर का अलपत मांग कहते हैं तो दोस्तो आप लोग देखे होंगे, स्केल कुछ इसपरकार होती है. उस पर अलपत मांग लिखा होता है, 1 A.M., 2 A.M., आनि 1 cm , 2 cm लिखकर रहता है. जब हम किसी बस को मापते हैं तो उसके दो सिंटीमीटर का जो माप होता है उसी को हम अलपत मांग कहते हैं हम बात कर लेते हैं कि प्रास का क्या होता है उसके बारे में तो दो तो रेंज क्या होता है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं से पहले definition देख लेते हैं किसी मापन यंत्र के प्राश का अर्थ है कि उस यंत्र द्वारा नियुंतन से लेकर अधिकतम माप तक मापी जा सकने वाली माप को ही व्यक्त करना जैसे इस माइक्र मीटर की प्राशmers जो होती है 11byrm से पचीं मिलीमीटर होती है और 25-50 प्राश से 50 mm तक ऑचास से 100 mm तछो भी तो दोस्ती यह रेंज का सीधा सा मतलब क्या है हम शक्केश से कितनी माप माप सक्कते हैं कम से कम उसको हम एक mm से लेके जो स्वारी एक सेंटीमीटर से लेके हम 15 सेंटीमीटर तक कम से कम एक सेंटीमीटर ज्यादा से ज्यादा 15 सेंटीमीटर तक माप सकते हैं उससे ज्यादा हम माप नहीं सकते क्योंकि उस दोनों के बीच की जो डिफरेंस होगी यानि रेंज हो गई वो दुख हमारी हो गई एक सेंटी मीटर से लेकर कितना हो जाएगी हमारी वो हो जाती है 15 सेंटी मीटर उसी को हम क्या कहते है प्रास कहते हैं अब बात कर लेते हैं हमारा जो है सुचमता क्या यानि प्रिसीजन क्या होता है उसके बारे में किसी माप को एक ही परकार से कई बार मापा जाए और माप हर बार एक समान हो तो इस परकार ली गई मापों को समानता उसकी सुचमता कहलाती है तो दोस्तों सुचमता यानि प्रि area को मापते हैं और बार-बार उसी इस कई बार ककम आपते हैं और उसका जो काउट या distant napने का वो एक समान ही आ रहा है तो दोस्तों इसी को हम precision कहते हैं या सोचमता कहते हैं अब बात करते हैं हमारा जो next है इसमें बारम बारता क्या होती है repeatability क्या होती है इसके बारे में तो दोस्तों सबसे पहले हम definition देख लेते हैं किसी माप पनियंतर द्वारा समान परिष्थितियों में मापी जाने वाली किसी माप पाठ्यांकों को बार बार दोहराने की किरिया उस यंत्र की बारम बारता कहराती है तो दोस्तों यह बताया गया है कि किसी मापन यंत्र द्वारा जब हम किसी समान परिष्थितियां में मापी जाने वाले किसी माप या पाठ्यांकों को बार बार दोहराते हैं दोराने की किरिया को होई उसी अंत्र का बारंबारता कहले आते हैं जैसा कि आप लोग ने प्रिसीजन में देखा प्रिसीजन में हम लोग किसी डिस्टेंस को माप रहते हैं उसकी जो है बार बार जो डिस्टेंस आ रही थे दस दस सेंटीमीटर आ रही थे उसी को हम बारंबा कहते हैं हैं कि अब बात कर लेते हैं हमारा जो नेश्ट टॉपिक इस्के बारे में बात कर लेते हैं सबसे निवारा माप k गई प्रेचित माप वा वास्ट्री माप में जितनी समानता होगी वह यंतर उतना ही अथार्थ होगा अर्थात किसी मापन यंतर द्वारा मापी गई प्रेचित माप यानि अपजार्वेशन मेजर्मेंट की वास्ट्री माप एक्शुल से निकटता ही उसकी जो क्या कहलाती है यह थारता कहलाती है तो दुस्त, इसमें यह बताया गया है कि जब हम किसी यंधरद्वारा किसी भी बस्त को मापते हैं तो उसका जो प्रेच्छित मापयानी जो सुएम हम माते हैं उसकी माप पर जितनी सब्सक्राय बनता आती है और उसके बाद जो हम वास्ट्विक माप से मापते हैं उसकी जो समानता आती है उसी को क्या कहते हैं दोनों के बीच जो वह आता है क्या कहते है जो निकटता आती है उसी को हम क्या कहते हैं जा थारता कहते हैं यानि अपरेशी कहते हैं अब बात कर लेते हैं सुग्राहिता क्य किसी माप के छोटे से छोटे अंतर को मापने की सुचमता ही उसकी सुग्रायता कहते हैं जैसा कि आप लोग किसी विवस्त को मापते हैं जो चोटे छोटे अंतर आते हैं उसकी ही सुचमता को हम क्या कहते हैं तो दोस्तों और वीडियो और जो हम टापिक कवर करने वाले हैं अगली वीडियो में कवर करेंगे तो तक तक लिए जाहिं जैवारा दोस्तों